अध्याय चार दिव्य ज्यान कि तुम मेरे भक्त तथा मित्र हो अते तुम इस विज्यान के दिव्य रहस्य को समझ सकते हो इस प्रकार यह परम विज्यान गुरु परमपरा द्वारा प्राप्त किया गया और राज रिश्यों ने इसी विदी से इसे समझा किन्तु काल क्रम में यह परंपरा छिन हो गई अतहय विज्ञान यथा रूप में लुप्त हो गया रगता है अरजुन ने कहा सूरेद्दे विवस्वान आपसे पहले हो चुके हैं तो फिर मैं कैसे समझू कि प्रारंब में भी आपने उन्हें इस विद्या का उपदेश दिया था श्री भगवान ने कहा तुम्हारे तथा मेरे अनेकान एक जन्म हो चुके हैं मुझे तो उन सबका इस्वरण है किन्तु हे परंतप तुम्हें उनका इस्वरण नहीं रह सकता है यद्यपी मैं अजन्मा तथा विनाशी हूँ और यद्यपी मैं समस्त जीवों का स्वामी हूँ तो भी प्रतेक यूग में मैं अपने आदी जिव्य रूप में प्रकट होता हूँ हे भरतवन्शी, जब भी और जहां भी धर्म का पतन होता है और अधर्म की प्रधानता होने लगती है, तब तब मैं अवतार लेता हूँ भक्तों का उध्धार करने, दुष्टों का विनाश करने, तथा धर्म की फिर से स्थापना करने के लिए मैं हर युग में प्रकट होता हूँ हे अरजुन, जो मेरे अविर भाव तथा करमों की दिव्य फ्रकृती को जानता है, वह इस शरीर को छोड़ने पर इस भोतिक संसार में कुना जन्म नहीं लेता, अपितु मेरे सनातन धाम को प्राप्त होता है आसकती, भय, तथा क्रोज से मुक्त होकर, मुझ में पूनतया तनमे होकर, और मेरी शरण में आकर, बहुत से व्यक्ती भूतकाल में मेरे ग्यान से पवित्र हो चुके हैं इस प्रकार से उन सबों ने मेरे प्रती दिव्य प्रेम को प्राप्त किया है जिस भाव से सारे लोग मेरी शरण ग्रहन करते हैं, उसी के अनुरूप मैं उन्हें फल देता हूँ ये पार्थ प्रती एक व्यक्ती सभी प्रकार से मेरे पत का नुगमन करता है इस संसार में मनुष्य सकाम कर्मों में सिध्धी चाहते हैं फल सरूप वे देवताओं की पुजा करते हैं निस संदेश संसार में मनुष्य को सकाम कर्म का फल शीग्र प्राप्त होता है प्रकर्ती के तीनों गुणों और उनसे संबद्ध कर्म के अनुसार मेरे द्वारा मानव समाज के चार विभाग रचे गए यद्यभी मैं इस विवस्था का सरष्टा हूँ किन्तु तुम यह जान लो कि मैं इतने पर भी अव्या करता हूँ मुझ पर किसी कर्म का प्रभाव नहीं पढ़ता नहीं मैं कर्म फल की काम ना करता हूँ जो मेरे संबंध में सत्य को जानता है वहभी कर्मों के फल के पाश में नहीं बंदता। प्राचीन काल में समस्त मुक्तात्माओं ने मेरी दिव्य प्रकृति को जान करके ही कर्म किया। अतय तुमें चाहिए कि उनके पदिचिन्णों का अनुसरन करते हुए अपने कर्टव्य का पालन करो। कर्म क्या है और अकर्म क्या है? इसे निश्चित करने में बुद्धिमान जेक्ति भी मोगरस्त हो जाते हैं। अतर मैं तुम को बताऊंगा कि कर्म क्या है जिसे जान कर तुम सारे अशुब से मुक्त हो सकोगे। कर्म की बारीकियों को समझना अत्यंत कठिन है अतर मनुष्य को चाहिए कि वह यह ठीक से जाने कि कर्म क्या है विकर्म क्या है और अकर्म क्या है। जो मनुश्य कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म देखता है वह सभी मनुश्यों में बुद्धी मान हैं और सब प्रकार के कर्म में प्रवर्ट रहकर भी दिव्यय सिती में रहता है। अपने कर्म फलों की सारी आसकती को त्याग कर सदैव संतुष्ट तथा स्वतंत रहकर वह सभी प्रकार के कार्यों में व्यस्त रहकर भी कोई सा काम कर्म नहीं करता। आपरूपी फलों से प्रभावित नहीं होता है। जो सुत होने वाले लाव से संतुष्ट रहता है जो द्वंद से मुक्त है और ईश्या नहीं करता जो सफलता तथा असफलता दोनों में इस सिर रहता है। वह कर्म करता हुआ भी कभी बंधता नहीं। जो पुरुष प्रकृति के गुणों के प्रतिया ना सकत है और जो दिव्यज्यान में पूर्टया इस्थित है उसके सारे कर्म ब्रह्म में लीन हो जाते हैं। जो व्यक्ति कृष्ण भावनम्रत में पूर्टया लीन रहता है। उसे अपने आध्यात्मिक कर्मों के योगदान के कारण अवश्य ही भगवत धाम की प्राप्ति होती है। शवनादी क्रियाओं तथा इंद्रियों को मन के नियंत्रन रूपी अगनी में स्वाहा कर देते हैं। तो दूसरे लोग इंद्रिय विशयों को इंद्रियों की अगनी में स्वाहा कर देते हैं। दूसरे जो मन तथा इंद्रियों को वश में करके आत्म साक्षात कार करना चाहते हैं, संपूर्ण इंद्रियों तथा प्राण वायु के कारियों को सैयमित मन रूपी अगनी में आहूती कर देते हैं कठोर वृत अंगी कार करके कुछ लोग अपनी संपत्ति का त्याग करके कुछ कठिन तपस्य द्वारा, कुछ अश्टांग योग पद्धिती के अभ्यास द्वारा अत्वा दिव्य ज्यान में उन्नती करने के लिए वेदों के अर्ध्यम द्वारा प्रबुद्ध बनते हैं अन्ने लोग भी हैं जो समाधी में रहने के लिए श्वास को रोके रहते हैं वे अपान में प्राण को और प्राण में अपान को रोकने का अभ्यास करते हैं और अंत में प्राण अपान को रोक कर समाधी में रहते हैं अन्ययोगी कम भोजन करके प्राण की प्राण में ही आहूती देते हैं ये सभी यग्य करने वाले यग्यों का अर्थ जानने के कारण पाप कर्मों से मुक्त हो जाते हैं और यग्यों के फल रूपी अम्रित को चक्कत परम दिर्द्य आकाश की और बढ़ते जाते हैं हे कुरुशेष्ट जब यग्य के बिना मनुष्य इस लोक में या तो इस जीवन में ही सुखपूरवक नहीं रह सकता तो फिर अगले जन्म में कैसे रह सकेगा ये विबिन्य प्रकार के यग्य वेज सम्मत हैं और ये सबी विबिन्य प्रकार के कर्मों से उत्पन्न हैं इन्हें इस रूप में जानने पर तुम मुक्त हो जाओगे ये परंतप द्रव्य यग्य से ज्ञान यग्श रेष्ट है ये पार्थ अंततो गत्वा सारे कर्म यग्यों का अवसान जिद्य ज्ञान में होता है तुम गुरू के पास जाकर सत्य को जानने का प्रयास करो उनसे विनीत होकर जिग्यासा करो और उनकी सेवा करो सुरुप सिद्ध व्यक्ति तुम्हे ज्यान पदान कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने सत्य का दर्शन किया है सुरुप सिद्ध व्यक्ति से वास्तवि ज्यान प्राप्त कर चुकने पर तुम पुन्हे कभी ऐसे मोह को प्राप्त नहीं होगे क्योंकि इस ग्यान के द्वारा तुम देख सकोगे कि सभी जीव परमात्मा के अंश्वरूप हैं अर्थात वे सब मेरे हैं यदि तुमें समस्त पापियों में भी सरवाधिक पापी समझा जाए तो भी तुम दिव्व ग्यान रूपी नाव में सिथोकर दुख सागर को पार करने में समर्थ होगे जैसे प्रजुलित अगनी इंधन को भस्म कर देती है उसी तरह है अर्जुन ग्यान रूपी अगनी भौती कर्मों के समस्त पलों को जला डालती है इस संसार में दिव्व ग्यान के समान कुछ भी उदात तता शुद्ध नहीं है ऐसा ग्यान समस्त योग का परिपक्व फल है जो व्यक्ति भक्ति में सिद्ध हो जाता है वह यथा समय अपने अंतर में इस ग्यान का स्वादन करता है जो शद्धालू जिद्ध अग्यान में समर्पित है और जिसने इंद्रियों को वश में कर लिया है वह इस ग्यान को प्राप्त करने का धिकारी है और इसे प्राप्त करते ही वह तुरंत आध्यात्मिक शान्ति को प्राप्त होता है किन्तु जो अज्ञानी तथा शद्धा विहिन व्यक्ति शास्त्रों में संदेह करते हैं वे भगवत भावनामरत नहीं प्राप्त करते अपितु नीचे गिर जाते हैं संशयात्मा के लिए ना तो इस लोक में नहीं पर लोक में कोई सुख है जो व्यक्ति अपने कर्म फलों का परित्या करते हुए भक्ती करता है और जिसके संशय दिव्य ज्यान द्वारा विनश्ट हो चुके हैं वही वास्तव में आत्म परायन हैं ये धनन्जय वह कर्मों के बंधन से नहीं बंधता अतेर तुमारे हिदे में अज्यान के कारण जो संशय उठे हैं उन्हें ज्यान रुपी शत्र से काट डालो ये भारत तुम योग से समन्वित होकर खड़े हो और उद्द करो